आईपीएल 2022 की शुरुआत 26 मार्च से होने जा रही है और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चेन्नई सुपर किंग्स के वो कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो प्रैक्टिस कैंप के साथ जुड़ चुके हैं और आईपीएल 2022 के लिए जमकर पसीना बहा रहे हैं। वीडियो को लाइक करें, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आईपीएल 2022 की तैयारी के लिए महेंद्र सिंह धोनी मेगा ऑक्शन से पहले ही चेन्नई पहुंच गए थे। धोनी अब जाकर लगातार अभ्यास कर रहे हैं और आईपीएल 2022 में धमाल मचाने के लिए पूरी तैयारी भी कर रहे हैं। आपको बता दें, चेन्नई सुपर किंग्स पिछले साल भी खिताब जीती थी और इस बार भी महेंद्र सिंह धोनी अपनी टीम को चैंपियन बनाना चाहेंगे। धोनी के अलावा Ambati Rayudu भी प्रैक्टिस कैंप के साथ जुड़ चुके हैं, लगातार आईपीएल 2022 के लिए पसीना बहा रहे हैं। इन दो खिलाड़ियों के अलावा स्टार बल्लेबाज रॉबिन उथप्पा भी कैंप का हिस्सा बन चुके हैं। आपको बता दें, रॉबिन उथप्पा ने अभ्यास के दौरान लगातार चौके और छक्के लगाए। इसके अलावा आपको बता दें, Deepak Chahar और ऋतुराज गायकवाड़ एनसीए में अपनी फिटनेस पर काम कर रहे हैं। दोनों ही खिलाड़ियों के जल्द ही फिट होने की उम्मीद है और दोनों ही खिलाड़ी टीम के साथ जल्द जुड़ सकते हैं। इसके अलावा कई और ऐसे खिलाड़ी हैं जो घरेलू क्रिकेट या फिर इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। ये सभी खिलाड़ी चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा बन चुके हैं और लगातार ट्रेनिंग कर रहे हैं। आपकी राय में क्या चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर से खिताब अपने नाम कर पाएगी या नहीं? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।